हेलो गाज स्वागत है आपका आज की इस नए वीडियो में मैं आपकी लिएक राया हूं कि रोयल इन फिल्ड की क्लासिक 3.50 जो बिल्कुल नूँ है इसमें काफी सारे अपडेट्स रोयल इन फिल्ड ने किये हैं पुरानी वाली ग्लासिक 3.50 के मुकाबले चाहे आप अगर इसकी इंजन की बात कर ले चाहे आफ फ्रेम की बात कर ले या फिर हेड लैंप इंडिकेटर इन सब की बात कर ले और पुरानी वाली रॉयल इंफिल्ड क्लासिक 350 में जो जो प्रॉब्लम्स थी यह सारी चीज को रॉयल इंफिल्ड ने इसमें दूर किया है बट फिर भी की बात कर ले तो यह टोटल फाइव वैरियंट के साथ आती है यह जो आप सामने वैरियंट देख रहे हैं यह है डूल चैनल अबियस वाले इसी में आपको सिंगल चैनल अबियस मिलते हैं साथ ही स्पोक वाले विल मिलते हैं इस तरीके से टोटल फाइव वैरियंट हो जात चाहे आप अगर bikes की बात कर ले या फिर cars की बात कर ले सारी गाड़ी में आपको ये वाली color options लगभग अब देखने को मिलने लगी है अब इस matte black color के उपर जो red color के inserts है ये काफी लोगों को अच्छी लग सकती है बट मुझे personally जावाम जैसे आपने देखा हो कि black color के उपर जो gray color के inserts होते हैं वो ज्यादा मुझे attractive लगते हैं हलागे colors हो गए या फिर body language हो गए design हो गए ये तो अपनी अपनी सब की अलग-अलग choice होती है बात करते हैं front से तो front में इसमें जो आपको head lamp मिलने लगे हैं ये बिल्कुल new design के साथ आने लगी है और पुराने वाली में जो problem थी थोरो स related मुझे भी लगती थी जब मैं night riding किया था bullet के या फिर bullet ही लोग ऐसे तो कहते हैं इस bike के साथ तो अच्छा खासा problem मुझे face करना पड़ा था जो इसकी high beam या फिर low beam की जो थोरो थी वो सही नहीं जाती थी बट अब इसे royal infield ने इसमें दूर कर दिया है बट अभी भी यहाँ पर आपको dRL नहीं मिलते हैं पुराने वाली की तरह यहीं पर हैलोजन वाले हैं जिससे मैं आपको ओन करके दिखाता हूं तो की भी देखेगा तो की आपको इसमें मिल रहे हैं मैटी और इन सब की तरह तो देखिए यहाँ पर आपको नॉर्मल हैलोजन वाले dRL ओन होगे turn indicator है यह आपको हैलोजन बेश्ठी मिलते हैं इसकी भी size जो है वो छोटी कर दी गई है पुराने वाले की मुकाबले है तो overall front से आपको जो है पुराने वाले की तरह ही look मिलती है design में वैसा कोई changes देखने को ने मिलेगा अगर आप rear की और चले जाते हैं तब भले ही आपको changes देखने को मिलेंगी इसकी जो till lamp यह पहले से थोड़ी अलग design की दी गई है rear से थोड़ी बहुत आपको mature की तरह लगती है इसकी जो indicator है वो भी उसी design के है तो rear से यह थोड़ी रेट्रो टाइप की आपको look इसकी जो है मिलने लगी है बाकी total चीज वैसे हैं आपको same मिलते हैं बात कर लेते हैं अब इसके tire size की तो tire size भी आपको same मिल रहे है 100 by 90, 19 section के जिसके front में यहाँ पर ABS ring sensor इस जगा है बाइब रे के आपको इसमें disc brake caliper मिल जाते हैं और spoke type की इसमें आपको मिलती है alloy wheel front वाली जो disc plate rotor है यह आपको 300 mm के मिल जाते हैं वहीं अगर rear की बात कर लें तो rear वाली आपको 270 mm size की आती है यह जो plate है यहाँ पर ABS ring sensor हो गए और tire size इसमें मिलती है 120 by 80 18 inch के यानि यह 18 inch की front वाली जो है यह आपकी एक inch बड़ी size मिलती है 19 inch के और exhaust pipe है वो कुछ इस तरह के आपको मिल जाते है यहाँ पर classic 350 लिख्यों आती है इस जगह आपको engine मिलते हैं engine जो है इसमें mature वाले ही अब आने लगे हैं और अच्छे खासे refined हो गये हैं जो मैं आपको थोड़ी देर में check भी कराऊंगा इस side से आपको sardi guard मिल जा रही है यहाँ पर rear में suspension मिल जा रहे हैं gas charge नहीं है नॉर्मल वाले आपको suspension मिलते हैं front में वही front में भी suspension जैसे की पहले आ रही थी उसी तरह की same design के साथ आती है sitting की बात कर लें तो sitting जो है यह अब आपको नीचे side में spring वाले पहले आते थी यह चीज़ अब company ने हटा दिया है और rear वाली जो seat है यह थोड़ी चौड़ी और बड़ी कर दी गई है जिससे होगा कि pillion को काफी main problem थी मुझे भी personally लगती थी कि इसकी handle lock जो पुराने वाली में थी वो करने पड़ती थी आपको इस जगह से बट यह चीज़ अब company ने आपकी दूर कर दी है आप normally इस जगह की लगा यहां से इसे इस तरीके से देखिएगा तो यह जो अब आपकी handle है यह हो जाती है lock जो काफी मुझे जो सबसे अच्छी अपडेट लगी वह चीज़ भाई यही चीज़ लगी काफी problem भी मुझे face करना पड़ता था उस time तो यह चीज़ अब आपकी meteor या फिर supernova इन सब में देखा होगा तो royal infield की जिसके उपर लिखी हो जाती है यहां पर since 1901 लिखी हो जाती है यह total तीन function करेगी इस तरीके से आपकी हो गई engine kill हो गई बिलकुल यह आपने इस तरीके से किया तो इसकी जो fuel tank के अंदर motor है यह on हो गई और आपको self लेना होते बफ नॉर्मली इस तरीके से यह start हो जाएगी वापी से बंद करनी हो तो इस तरीके से बंद कर सकते हैं यह हैं आपके hazard light के बटन जो जलती है कुछ इस तरीके से जलती होई आपको लगती है तो यह जो feature है काफी सारे लोग आजकल ठंड के दिन में भी on करके चलते हैं चार इंडिकेटर्स on कर लेते चाहें वो कार वाले हो बाइक वाले हो यह सारी चीज इस वज़ा से नहीं दिये जाते हैं जब गाड़ी खड़ी रहे तभी आप यह चीज यूज किया करें तो यह एक हमारी तरफ से आप लोगों को request है बाकि इस side देखें left side वाली तो यह आपको साइद अब single horn कर दिये गया है तो इस जगह horn की control मिल जाती है और वियंस आपको यह total fiber ही मिलेंगे बाकि total जगह आपको metal ही यूज किये गया है चाहे आप rear की मटगाट ले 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 या फिर इस side वाली side call ले ले यह total चीज आपको metal finish के साथ आती है यह जो एक आपको button मिलती है तो वो मिलती है इस से related अब इसमें क्या क्या चीज मिलता है वो भी आपको मैं check करा देता हूं तो simply key बंद किया गाड़े ignition इसकी मैं किया on तो यह जो needle है यह swipe up होके उपर side जाती है यहाँ पर आपको छोटी सा information के लिए display मिल जाती है जिसमें few level indicators हो करती है trip 1 trip आप change यह ही स हो गई यहाँ पर आपको odometer और few level indicator यहाँ पर मिलती है और यह जो देख पार है रोयल इंफिल्ड क्लासिक 350 इस जगा company ने दिया है इसमें एक maps related navigation की आप उसमें fitting करा सकते जिसकी cost 5000 रुपे एराउंड लेते हैं अब यह कितने काम की है वो लोग भाई आप हमें comment करके बताएं क्योंकि मुझे personally वह चीज़ जनुवन अतना लगता नहीं है कि simply अगर आप long राइट पर जा रहे हैं तो यहां पर आप अपनी मॉंट कर ले मॉवाइल इस जगह charging के लिए port भी मिल जाती है जो अब यहां पर एड़ कर दिये गा है तो यह problem जो है आपकी GPS इन सब से related यह दूर हो जाती है पता नहीं इस जगह से आप देख पाएंगे तो यहां पर आपको यह चीज मिलती है तो इस काफी हाड है यह चीज तो इस जगह से आप अपने मॉवाइल इस से connect करके यूज कर सकते हैं fuel tank के उपर metal वाले ही आपको cap मिलती है इसकी जो total क्या tank capacity है sitting height क्या है ground clearance क्या है इसके उपर मैं एक अलग से separate video बनाऊंगा जिसमें इस bike की और java 42 2.1 की comparison type की video रहेगी तो उसमें detail हम लोग बात करेंगे इसमें overall उपर साइट सी हम लोग बात कर दे रहे हैं अब इसकी exhaust note है वो चीज मैं आपको सुना देता हूँ तो नॉर्मली इस तरीके से start है लगी पहले से काफी ज्यादा refine हो गई है बट फिर भी अभी जो इसके ओर वीम से इसके उपर vibration है ही जैसे यह देखिएगा तो अच्छी तो दूर नहीं हुई है बट गाड़ी के ऊपर जो vibration आती है वो जरूर आपकी दूर हो गई है और exhaust note भी है वो पहले को मुकावले अब पड़े अच्छे लगने लगे है रोयल इंफिल्ट ने बाकि इसमें options दिये हैं ऐसे भी लोग after market इसमें लगवा ही लेते हैं ज्यादा आवाज करने वाले चीज यहां पर देखेगा तो रॉयल इंफिल्ट की जो नीचे साइड में इंजन गाड़ मिल जाती है इसे कर देता हूं यह इंजन साड़े तीन सो सिसी का है जो प्रडूस करता है 20.2 बहप का पावर और 27 न्यूटन मीटर का टॉर्क जो एयर कुल्ड है पता नहीं रॉयल इंफिल्ड इसे ओयल कुल्ड भी बोलता है बट वैसा तो कोई चीज लग नहीं रहा है अब इंटरनल में क्या चीज है वो चीज मुझे परसनली नहीं मालूम और पहले वाली जो फ्रेम आती थी यह आती थी सिंगल टूब के साथ बट अब य रॉयल इंफिल्ड लिखे हुए आती है जो ब्रेश्ट एल्मोनियम फिनिस के साथ मिलते हैं और यह थोड़ी उभरी हुई है यहां पर टैंक पैड हो गए क्लासिक 350 इस जगह लिखे हुए आती है रियर में भी रॉयल इंफिल्ड लिखे हुए आते हैं बाकी यहां पर तो प्राइस की तो इसकी प्राइस एराउंड आपको पढ़ती है दो लाख और तालिस हजार रुपए जो जावा से थोड़ी महेंगे कह सकते हैं कि है अगर आपको जावा 42 2.1 की वीडियो देखनी हो तो वह भी आपको अपने इस चैनल पर देखने को मिल जाएगी बाकी इस इसी तरह के कीक तो नहीं मिलेंगे रॉयल इंफिल्ड देखिए अगेन यहां पर भी लिखे हुए आपको मिलते हैं तो चलिए मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में अगले वीडियो तक ड्राइव सेफ बी सेफ